आदाब आप सभी कर इस्तक्बाल करती हूं मैं आप सभी की दोस्त रेणु भट आप देख रहे हैं पीमे वीडिया चानल चानल नंबर नो और एंसे आर्ड का ओफीशल यूट्यूब चानल अपने सभी देखने वालों को हम बता दें नासरीन के हम लेकर आए हैं उर्दू का सबक और ये नवी जमात के तल्बा के लिए हैं और आज का हमारा मौजू है गुजरा हुआ जमाना और इस पर आपको तफसील से मालुमात फराहम कराने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे माहिर चलिए हूं से मुलाख़ात करते हैं आप हैं डॉक्टर और आप में कॉल करेंगे डवल डबल डबल सी डबल फो दिरो डबल फाइफ नाइफ नाइए तो अब बिना समय वेस्ट के सहम फड़ाफ़ट शुरू करना चाहेंगे और हम आपके पास आएंगे जैसा हमने बताया कि आज का मारा मजमून है गुसरा हुआ जमाना इसके ब तल्बा से हम बात कर रहे हैं तो ये दरसल सरस्यत का एक इन्शाया नुमा मजमून है ये मजमून है लेकिन चुकर इन्शाया भी मजमून ही कि एक खिस्म है तो इसलिए हम इसको इन्शाया के जुन में रखते हैं अब हम अपने तल्बा को ये भी बताना चाहेंगे कि जिस त हमारे नस्र की भी मुदालिफ एसना होती है। नस्री एसनाफ में हम उसको दो कार्ट़रीज में झायत?" अफ़्सानवी नस्र और घर अफ़्सानवी नस्र अफ़्सानवी Initially हम जानते हैं कि दाज्तान, नॉवेल, अफ़्सान अवस्णी वे गारा यह वह उसनाफ है इन्शाया, ड्रामा, तन्कीद, खाका, मकतूब निगारी, तंजो मजा, रिपोताज वगरा, ये वो असनाफ हैं जिनका शुमार हम गहर अफसानमी नसर में करते हैं, लेकिन क्यूंके आज हम नोवी किलास के तल्बा से मुखातब हैं, इसलिए हम ये बताना चाहेंगे कि इन तमाम असनाफ में, यानि नसर की इन तमाम असनाफ में, जिनका हमने जिक्र किया, तमाम असनाफ शामिल नहीं हैं नोवी किलास में, बलके इन में से कुछ ही असनाफ शामिल हैं, मसलन कहानी, मजमून, इन्शाया, सफरनामा, खुदनविस्ट, सवाने, ड्रामा, ये वो अस हम अपने तल्बा को यह बताना चाहेंगे कि जो मजमून है रसल मजमून की जो खुसूसियात हैं यानि कौन से वो इलिमेंट्स हैं जिनकी बुनियात पर हम यह तै करें कि यह जो सिंफ है यह मजमून है तो मजमून में हम यह बताते हैं अपने बच्चों को कोई बी ऐसी तह हम मजमून के जिन में रखते हैं अचा उसमें तर्तीब करने हरहें को ही बता होना बहुत जरूरी होता है संजीद्गी और जो हम बात कहते हैं कि तहरीर को मजमून के दाइरे में रखिसकते tänker हैं अब क्योंके सरसेयत का जो ये जो ये मजमून है क्योंकि इसको इन्शाइय के जिम्में रखते हैं लेज़ हम ये चाहते हैं कि इन्शाइय के तालुक से भी हम मुक्तसरन अपने तल्बा को बता दें कि इन्शाया क्या है ? इन्शाया दरासल मजमून ही की एक खिस्म है लेकिन इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो मजमून से अलग करती हैं इन्शाया को मुसलें जैसे हमने जाना कि मजमून में हम इलमियत का संजीदगी कारब तो रोवानी का ख़्याल लगते हैं लेकिन इन्शाया में ये तमाम चीजें जरूरी नहीं हैं बलके इन्शाया के खुसूसיाथ उसकी गेर संजीदगी और उसका उसकी बेरबती ही हैं तमाम खुसोजियात उसमें सगुफतगी होती है और उसमें कोई इलमी मसला ना होकर के इंसानी जिन्दगी का कोई वाकिया या कोई भी ऐसी चीज जो बहुत बजाहिर गेर एहम है लेकिन इंशाया निगार अपनी तखलीकी उपच से और अपनी जो तखलीकी जिहानत होती है उसकी बुनियाद पर कुछ ऐसे वसाइल से काम लेता है कि वो जो तहरीर होती है वो पढ़ने वाले को मुसरत और एक अजीब तरह की लुथ अंदोजी का हैसास कराती है तो उसको हम इंशाया के जिन्म रखते हैं जैसकि हम इसकी इन पर देखी रहे हैं कि सगुफतगी और खैल आफरीनी होती है इसमें मौजू की इसमें पाबंदी नहीं होती किसी भी मौजू पर इन्शाया लिखा जा सकता है किसी शक्सियत पर लिखा जा सकता है किसी चीज़ पर भी लिखा जा सकता है तो अब हम अगर इन तमाम ऐलिमेंट्स की बुनियाद पर इन्शाया की ड के लिए भी इनी इस्तलहात का इस्तेमाल करते हैं इन्शाइया दरसल अदीब के एक जहनी रो होती है एक सगुफतगी और एक जो उसमें इन्शाइया निगार का लिखने वाले का जो उसलूब होता है वो उसका आइनदार होती है यह तहरीर शुरू में हमारे यहां तमसीली इन्शाइया लिखे गए जिसको ऐलेगोरी इन्शाइया तहरीरें कहा जाता था लेकिन बाद में इसके लिए हम सरसेयद मौना हुसाइन आजाद की जो नेरंगे ख्याल है वो तमसीली इन्शाइयों की एक बहुत उम्ता मिसाल है इसके अलावा बाद के अदवार में हगर ह मजमून निगारों में होता है लेकिन जाहिर है कि इनकी बाद तहरीर हैं जो इन्शाइया की कसोड़ी पर पूरी उतरती हैं अगर हम आगे के दोर का जायजा लें तो उसमें कनही अराल कपूर मुस्ताक यूसुफी यूसुफ नाजिम वजीर आगा और हमारे एहद के सरस्ये अहमेद खान की ये तहरीर है तो हम सरस्ये अहमेद खान के तालुक से बुन्यादी बाते आपसे कुछ इपधाई बाते अपने तल्बा से हम कर लें कि सरस्याइड जाहिरे कि 19-मी चरीके एक बहुत बड़े आलिम और एक बहुत बड़े दानिशोर गुजरे है और डेली में पैदा हुए, बाद में फिर, क्योंके 1849 से उन्होंने सरकारी मुलाजमत भी की, लेकिन सरस्यद जब गाजीपूर में थे, जब सरस्यद गाजीपूर में थे, यानि 1862 में, तो उन्होंने वहाँ पे अपनी कोम के अंदर और लोगों के अंदर साइन्टिफिक करके आए, उस असर का नतीज़ था कि रिसाला तहजीब अखलाक जैसे एहम रिसाले की उन्होंने यहाँ पे जो है वो उसकी इशाद की, जिसमें समाजी, सियासी और हर तरह के मजामीर उसमें शामिल होते थे, अचा सरस्यद ने इंगलिस्तान से वापसी के बाद 1875 में एक एक स्कूल भी खोला था, वो इसकूल 1878 में मौमडन एंगलो औरियंटल कॉलिज के नाम से मशूर हुआ, और राहिरे की फिर 1920 में एक बड़ी यूनिवस्टी जिसको आज हम अलिकर मुस्लिम यूनिवस्टी के नाम से जानते हैं, वो मुलक का एक मुमताज इदारा बन गया 1878 ही में सरस्यद को सर का भी खिताम मिला, इसलिए हम सरस्यद को सर के नाम से आज हम उनको मुकातब करते हैं, सरस्यद की जिन्दगी का मकसद सिर्फ तसनीफ और तालीफ के कामों में मश्गूल रहना और एक बहुत तहरी की शख्षियत थी, कौमी काम और कॉलिज की और तसनीफ और तालीफ ही उनकी जिन्दगी का मकसद था, उनकी एहम तसनीफ में हम असार सनादीद, असबाब बगावत हिंद और सरकशी जिलाव जनौर इन तसनीफ को रखते हैं कि ये तसनीफ सरस्यद की ही शनाक का वसीला नहीं है, बलके ये हमारे जो हमारी जो इलमी नसर के जो बानी है हमारे यहां, उनके एहम अनासिर में से एक उनसर सरस्यद भी हैं, सरस्यद ने मजमून की बुन्याद तो डाली डाली लेकिन ऐसी मुक्तसर तहरीरों की बुन्याद सरस्यद ने डाली कि जिनमें मुक्तसर तहरीर में बली से बड़ी बात कहने का और एहम से एहम बात कहने का फन जो है उस सरस्यदे ने हमें सिखाया तो उसी की जो एक मिसाल है ये सरस्यद का ये मजमून है जिसका उन्वान है गुजराओवा जमाना और जिस पर हम आज बहुत तफसील मजमून कोई से हैं और उनका मफूम क्या aluminum के जो नब्स है उसको समझने में असानी रहें जैसे हम पहला लफ लेते हैं मक्तव वही मक्तव के माने हिशन पर देखरें मदरसे कर च्छुकी का मतलब हों मिजाज का करवापन रूखापन इस तरह से बैत करना मुरीद बनना इताद का एहद लेना तस्खीर का मतलब होता है काबू में करना फत्ह करना बदवी दरसल अरब के बो बाशिंदे जो घर नहीं बनाते रेकिस्तानों में रहते हैं और ज्यादतर जिंदगी उंटों पर ये खीमों पर ही गुजाते हैं इसमें एक और इस्तला एक फिक्रा इस्तमाल हुआ है या अर्बी फिक्रा है इसके मतलब होता है कि खुदा की कस्म ना मैं ज्यादा करूंगा और ना मैं कम करूंगा ये इस मतलब होता है इसके लावा साई इस लबस का मतलब कोशिस करने के माने में हम इसको इसको इस्तावाल करते हैं इस तरह से साई का एक होता है साई कोशिश करने वाला मबनी मुनहसिर पशेमान शर्मिंदा यानि पस्ताने वाला तो यह वो अलफाज थे कि जो मुश्किल अलफाज थे और जिन के माने समझ देना बहुत जरूरी है तब हम इस मजमून को ह मुसलियत है उनकी नसर में वही संजीदगी, वजन और वकार है जो उनके किरदार में था जाहिर है कि सरस्यद की शक्सियत में जब ये तमाम अनासित थे तो यही चीज़े उनकी नसर में उनके इल्मी कानाओं में देखते हैं चाहि इस मजमून में सरस्यद का जो असलूब है वो अफसानवी है ये खालिस म defending का और असलोब ना हो करके और खालिस अलमी असलोब ना हो करके ये एक बड़ा अफसानवी असलोब है फिक्शनल नेरेटियू हम इसको कह सकते हैं आखरी इक्तिबास से कबल ये अंदाद ही नहीं होता कि सरस्यद की कहानी का हीरो कोई बुड़ा है या कोई नूमर लड़का है यानि कि इस तरह से उसको ख्यालाती, तख्यूली और उसके अफसान में स्लूम में बयान किया गया है अचा इस मदमून में सरस्यद वक्त की अहमेंट को बुन्यादी तोर पर इस वार बात करते हैं और सरस्यद वक्त की अहमेट को अच्छी तरह भी समझते थे और वो अपनी तहरीरों के जरीए कौँ को और कौँ के बच्चों को से कोई यही मैसेज देना चाहते थे देखे सरसयद गुदरा हुआ जमाना उन्वान के इस मजमून में दरसल वक्त की अहमियत पर रोशनी डालने हैं और इसका मफ़ूम सिर्फिया है कि एक बुड़ा है जिसको एक तनहाई की और एक बहुत ही खोफनाक रात का सामना है बिजली कड़क रही है और एक अजीब से क कैफियत है और इस कैफियत को वो बयान करता है तीन पॉइंट में तीन स्टेज़ में पहला स्टेज वो याद करता है अपनी बच्पन के जमाने को जब वह ललगपन के उमर में था कि कोई भी उसको समझाता था तो उसको कोई फरक नहीं पड़ता था और वो बिलकुल बेफिकरी के दोर में था तो उसने कभी समझा ही नहीं के मेरा मुस्तक्बिल क्या होगा तीसरा दोर हुआ है जब वो जवानी की दो की देहलिश पे कदम रखता है और जवानी की देहलिश में कदम रखने के बाद फिर उस पर एक अजीब सी कैफियत बहुत खुबसूरत था उसके लिए सरसजीर ने जो है वो अलफाज इस्तमाल किये हैं कि वह अपनी उम्र के बिलकुल बहुत एहम स्टेश पे था लेकिन उसको उससे कोई फर्क नहीं पड़ा और उसने उस वक्त को भी यूँँ जाय कर दिया एक ये वक्त है कि जिस वक्त में वो बर्स की अखीर रात में बिलकुल तनहा है और बहुत ही खोफनाक और बहुत वहशतनाक रात का उसको सामने है तो अब लड़कपन की और जवानी की के उन दिनों को उन ऐयाम को रोकर और उनको याद करता है और सिवाए पस्ताता है अच्छा इसमें ये तो ये है इ ऐसे ही वो बुड़ा बर्स की अखीर रात के उस मनजर से गुजर रहा है तो अचानक वो खिड़की के बाहर देखता है और खिड़की के बाहर जब देखता है तो रात साफ हो चुकी है और बारिस भी रुक चुकी है और वो मनजर नहीं है जो मनजर कुछ देर पहले था त जब वो गोर से देखता है तो वो एक खुबसुरत दुलहन है अचा खुबसुरत दुलहन से सरसयत की क्या मुराद है सरसयत की खुबसुरत दुलहन से मुराद यह है कि भई एक दुलहन है जो उससे यह कह रही है कि तुमने लड़कपन में और तुमने जब तुम बच्चे थ और अब ये वक्त है कि तुम पस्ता रहे हो तुमने जो भी काम किये वो सिर्फ अपने जाती मफात के लिए किये लेकिन कौम की भलाई का और मुल्क की भलाई का या समाज की भलाई का कोई ऐसा काम नहीं किया कि जो तुम्हारे लिए जो है वो कारे खेर बनता और जो तुम्ह अछी हजैना में अचानक से वो दुन्हन गयाव हो जाती है और यego चीख उठता है वो बुध्धा और यego चीख उठता है तो अचानक क्या देखता है कि उसकी माँ उसके बगल में ख़़ी हुई है उसको समझ रही है कि तुम झग हम कहते थे कि तुम ऐसा मत करो थी और उसने चीजे खौब में रेखी तो यह जो खौब है यही एक स्थिर्गा का सिंबल है और इस थोँआब को इस त्यारा बनाकर दरसुल सरसेयद ने वक्त की अहमित पर रोशनी डाली है कि अगर लोग वक्त की एहमियत को वक्त रहते समझ लें तो उनको पस्ताना ना पड़े जिस तरह से ये बुढ़ा पस्ताता है इस तरह से पस्ताना ना पड़े और इसी तरह से फिर वो डड़का जो होता है वो एक उसे मलब बिलकुल एक बहुत नए जोस के साथ नए मलबले के साथ उड़ता़ है और वो आइनदा उन तमाम बातों को दोराने का ना दोराने का एहल लेता है जिन को उसने खवाब में उस बुढ़े के हवाले से देखागा था तो जाहिर है कि सरसेद इस मदमून के हवाले से इस इनशायए के हवाले से यही मैसेज देना चाहते हैं कि कौम के नोजवानों और मुलक का मुस्तक्बिल जिन बच्चों पर है उन बच्चों को इस बुढ़े की कहानी से और इस बुढ़े की जो कैफियत थी उससे सबख हासिल करना चाहिए और अपने वक्त की कदरों कीमत का एसास उन्हें वक्त रहने करना चाहिए यही इस मजमून का इस इन्शाया नोवा मजमून का यही मकसद है जी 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 देखिये इस में जो मजमून को पढ़कर जो की इन्शाया है इसको पढ़कर के हम इन्शाया और मजमून देखिये मजमून और इन्शाया इस तरह से मरबूत है एक दूसरे से कि इनको अलग करना कभी कभी बड़ा मुश्किल होता है लेकिन चुके हमने बताया कि मजमून की खुसूसित उसकी इल्मियत संजीदगी रब्तरवानी होती है जबकि इन्शाया में ये तमाम चीज़े नहीं होती है इन्शाया में हम एक तरह की बेरब्ती एक तरह की सगुफटगी और हमारा जो सरुकार होता है वो उसलूब से होता है उसलूब से होता है कि हम किसी वाकिये को या किसी भी सक्सियत से मुतालिक जो बात कहते है कि उसमें हम इस चीज़ के खायल लगते हैं कि उससे जो है वो एक तरह की सगुफटगी और मुसरत का हैसास हो तो हम तल्बा से ये करा सकते हैं कि इन्शाइय और मजमून के बारे में उन्से कुफ्तकू कर सकते हैं। दूसरा हम काम ये करा सकते हैं तल्बा से कि वक्त की एहमियत पर मुवासा करा सकते हैं। जिस तरह से सरसेयद ने इस मजमून में इस इंशायए में वक्त की अहमियत पर रोशनी डाली है, तो हम इस मजमून को समझाके तल्बा से वक्त की अहमियत पर रोशनी डलवा सकते हैं। अच्छा दूसरी सरगर्मी क्या हो सकती है? वक्त पर काम करने के फाइदे और ना करने के नुक्सानात पर बहस करा सकते हैं। इसी तरह से हम मुसन्नीफ के बारे में कुफ्तकू कर सकते हैं। और दूसरा यह की तल्बा से सरसयिए्ट के इल्मी, आजबी और समाजी का नामों पर हम एग बहसे हम रहां कर आसकते हैं। इसके लावा जवानी अधेर और बुढ़ापे में बयान की गई कैफियत जो कि इसमें बयान की गई हैं इन कैफियात पर हम तल्बा से मुभासा करा सकते हैं उनसे बहस करा सकते हैं इसके लावा एक आखरी जो सबसे एहम चीज है वो ये कर सकते हैं कि जो इस मजमून में सरस् जुम्लें हैं सरसेयत के इन अक्वाल पर हम तल्बा से मुजाकरा करा सकते हैं यानि ये वो पहलू हैं ये वो पॉइंट्स हैं जिन पर हम तल्बा से क्लासरूम में जो है वो मुवासा करा सकते हैं मुजाकरा करा सकते हैं ताके इस मजमून के हवाले से कही गई बातें उनके तालोक से जादा बहतर तरीके से उनके जहन नशीन हो सकें तो ये तमाम सरगर्मिया हम अपने इस्टूरेंट्स को दे सकते हैं अभी भी हमारे पास तक्रीबन चार मिनिट का समय शेश है कुछ और बात जो आप हमारे तलबा के साथ साथ है करना चाहें? जी हम आज अपनी नवी किलास के तलबा से हम यही कहना चाहेंगे कि सरस्यद अपने इस मजमून के हवाले से सरस्यद अपने इस इन्शाइय के हवाले से वक्त की एहमियत पर जिस तरह से जिस अफसानवी अंदाज में और जिस तक्यूली अंदाज में रोशनी जालते हैं उसका मेसेज और उसका मकसद सिर्फ कौम के नوجवानों को और मुलक के नوجवानों को खिताब करना है उनको ये समझाना है कि देखो वक्त रहते आप जो है वो वक्त को जाइध ना करें कि बाद में पस्ताना पड़े और उस बुढ़े की तरह पस्ताना पड़े जिसills हो अंधहरी रात में उस वहषतनाक मन्सर में उस पस्ताता है और वो जो हमेशा रहने वाली नेकी है सरसाइध के नस्दीक वो नेकी सकें सरसेयद अपने इस मजमून के हवाले से इस इंसाये के हवाले से यही बात कौम के बच्चों से कहना चाहते हैं और हम यही अपने तल्बा को समझाना चाहते हैं कि वो सरसेयद के बताईवे इस बताईवी इस नसियत पर अमल करें और आइंदा अपने वक्त को उस कम नौ कुझ चरो कर सकेंगे और वक को सही कामों में सिर्फ कर सरेंगे हैं नहीं अब जू ऑफ सहाथ रहे हमारे साथ रहे हमारे साथ dês southwest功 क हमारे शुक्रिया करते कि आप इतने अच्छे जानकारी हमारी सभी तलबा को दी और अब वक्त हमें बिल्कुल इजासत नहीं दे रहा है कि हम इस सत्र को आगे बढ़ाएं लेकिन जाने से पहले अपने सभी देखने वालों को कहेंगे कि अभी हम एक छोड़े से ब्रेक पे जारें ब्रेक के बाद भी अपन झाल झाल झाल